नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पाम की एनालिसिस करेंगे, देखते इस पाम में क्या क्या खासियत है। सबसे पहले पाम की साइज कंप्लीट रेक्टेंगल है, प्लस साथ में थोड़ी सी चौड़ाई भी है। तो व्यक्ति 70 परसेंट काम बोलकर करते होंगे और 30 परसेंट काम मेहनत से करते होंगे, इस तरह की मानसिकता होगी। इनका अंगूठा बहुत बड़ा तो नहीं है पर मांसल है, तो थोड़े से स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड वाले लोग रहते हैं इस तरह के। उंगलियां काफ़ी छोटी है तो जल्दी से निर्णय लेते ये लोग और जीवन में जल्दी सफल होते, क्योंकि जो व्यक्ति स्पीड में निर्णय लेता है वो काफ़ी स्पीड में सफल भी होता है और इनके हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ते जाती है। अब जो सूर्य की उंगली है वो काफ़ी बड़ी है, तो इनमें हिम्मत भी अच्छी खासी होगी और इनकी उंगलियां छोटी होने के बावजूद भी फर्स्ट फैलेंज देखिए आप बड़े हैं, <coughs> तो ये लोग एनालिटिक पर्सनालिटी रहते हैं, यानी कोई प्रोजेक्ट इनके हाथ में आया तो अच्छी तरह से उसका प्लस माइनस ये लोग निकाल सकते हैं। सबसे अच्छी खासियत है ये उंगली लगभग थर्ड फैलेंज तक पहुंच रही है, दिखावे में छोटी है पर फिर भी थर्ड फैलेंज के एक दो एम एम कम है। तो डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, याद शक्ति, चीज़ों को संभाल कर रखना, उसमें थोड़े से कम कम हो सकते गुण, 10 से 15 परसेंट, बाकी सब गुण इनमें होंगे। और सबसे बड़ी खासियत ये उंगली का जो फर्स्ट फैलेंज है पिंकी फिंगर का, ये मुड़ रहा है। जब ये बैंड होता है तो व्यक्ति पैसे के मामले में काफ़ी चतुर होता है, काफ़ी चतुर। और ये लोग बिजनेस में पैसा इन्वॉल्व होता ही है और ये बिजनेस करने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। केवल ये इतनी सी चीज़ है पर व्यक्ति को बहुत बड़ा व्यक्ति बनाती है। बहुत शातिर, मैं शब्द थोड़ा सा ये शातिर स्ट्रांग है, पर इसको शातिर को आप उस नेगेटिव वे में मत लीजिए। शातिर मीन्स एक्सपर्ट, काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं ये लोग। अब चलते इनकी ग्रहों की ओर। ग्रहों पर देखें तो बुध पर्वत उभरा हुआ तो है पर कहीं ना कहीं थोड़े से खड्डे भी है, यानी यहाँ से थोड़ा सा कम है, यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा है। तो व्यक्ति में एक नाम की अभिलाषा भी ज़्यादा रहती है, नाम कमाने की भी अभिलाषा ज़्यादा रहती है पैसे के साथ साथ। इस तरह का जब बुध पर्वत होता है और कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी रहती है व्यक्ति को अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में ये एक कमी रहती है। बहुत ज़्यादा कमी नहीं होगी क्योंकि बुध पर्वत उभरा हुआ तो है, पर थोड़ी सी कमी रहेगी और उस पर चलने वाली खड़ी रेखा ये एक तरह का एक सेवाभावी नेचर भी इनको प्रदान करती है। तो ये प्लस पॉइंट है। अब इनके सूर्य पर्वत पर बहुत सारी रेखाएं हैं और उसके पहले सूर्य पर्वत पर चलने के पहले एक शुक्र वलय बना हुआ है जो कंप्लीट तो नहीं हो रहा, यहाँ आकर अटक रहा है, पर यह भी लगभग 80% शुक्र वलय है। और मैंने आप लोगों को बहुत बार वीडियो में कहा है, शुक्र वलय टूटा भी हो कैसा भी हो, व्यक्ति को अच्छा खासा धन कमाने में सहायक होता है। अगर संपूर्ण होता है तो, तो व्यक्ति बहुत बड़े लेवल पर पैसा कमाता है, पर इस तरह का भी शुक्र वलय अच्छा खासा व्यक्ति को पैसा कमाने में हेल्प करता है। तो ये भी प्लस पॉइंट है इनके जीवन में। और यहाँ पर एक जो सूर्य पर्वत है, बहुत कम लोगों का बिगड़ा हुआ होता है, यहाँ पर मुझे बहुत सारी रेखाएं दिख रही है। तो ये एक फोकस को डिवाइड करेगी इनके, एक जगह फोकस नहीं रहेगा। और इनका सवाल भी यही था कि मुझे कौन से बिजनेस में जाना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो व्यक्ति इस तरह का सवाल पूछता तो उसके पॉइंट भी उस पर रहते हैं। ये एक टाइप का साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकल ही चीज है ये पामिस्ट्री भी। व्यक्ति के स्वभाव को, व्यक्ति के व्यवहार को कंप्लीट इसमें समझ में आती है। और ये चीज इनके सूर्य पर्वत पर भी दिख रही है। मैं इनका उपाय, बहुत अच्छा उपाय है पूजा का, मैं इनको दूंगा अगर ये हिंदू हो गए तो। बहुत अच्छा उपाय है, ऐसा बहुत अच्छा काम इनके जीवन में होगा। ये सूर्य की शक्ति को कम कर रही है ये रेखाएं, और सूर्य दबा हुआ भी दिख रहा है। बहुत कम पामों में इस तरह का रहता है। बहुत अच्छा इलाज है, बहुत इनके जीवन में फर्क आएगा इसके कारण। और अब यहां पर चलते सूर्य पर जो साइन बन रही है उसके बारे में जानकारी लेते हैं। पहली साइन, ये मल्टीपल प्रॉपर्टी इनको दिलाएगी जीवन में। ये स्क्वायर, ये जो स्क्वायर बन रहे ये भी जब ज़्यादा होते तो व्यक्ति के जीवन में पैसा ज़्यादा आता है। व्यक्ति अपनी आय से ज़्यादा अच्छी तरह से रहता है, प्लस फैला हुआ बिजनेस होता है, मल्टी सिटी बिजनेस होता है या कार्य क्षेत्र जो भी हो, व्यक्ति बिजनेस करे तो बिजनेस फैला हुआ होता है, या जॉब करे तो उसको कार्य क्षेत्र बड़ा हुआ मिलता है, यानी मल्टी सिटी का कामकाज होता है इनका। और इनके पाम पर 2-3 स्क्वायर बने हुए हैं, तो ये भी एक पैसा कमाने की अच्छी साइन है सूर्य पर्वत पर। पर फिर भी मैं कहूँगा ये जो सूर्य पर्वत है उसके लाभ इनको मिलने में थोड़ी सी तकलीफ आती होगी। ये मैं अच्छा खासा इनको इलाज दूंगा, बहुत याद करेंगे मुझे जीवन भर। अब चलते हैं इनके शनि पर्वत पर, शनि पर्वत पर कोई खामी नहीं है, रेखाएं भी चल रही है, बुढ़ापे तक अच्छा खासा धन इनके पास आता रहेगा, धन की कोई कमी इनके हाथ में दिख नहीं रही है। और विदेश से धन प्राप्ति के भी संकेत इनके हाथ में क्लियर कट है, क्योंकि इसका भी मुंह अंत है वो सूर्य पर्वत की ओर बेंड हो रहा है, तो ये भी उस तरफ इशारा कर रही है। अब चलते हैं इनके गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत बहुत पामों में होता है, वैसा ही एक्चुअल में है पर्वत अच्छा, कोई खराबी नहीं है, पर शुक्र की जो साइज है उसके सामने गुरु की साइज काफ़ी कमज़ोर है। बहुत कमज़ोर तो नहीं कह सकते, पर एक ट्रैक्टर का टायर है और एक कार का टायर है, इस तरह का है। इसको भी बैलेंस करने का उपाय मैं इनको दूंगा। पर गुरु पर्वत काफ़ी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम मुझे दिख नहीं रहा है, यानी पारिवारिक प्रॉब्लम मुझे गुरु पर्वत से दिख नहीं रही है। ये अपना अच्छा खासा व्यापार का विस्तार कर पाएंगे और ऐसी कोई नेगेटिव साइन इस गुरु पर्वत पर नहीं है। बढ़िया पर्वत है और स्ट्रॉन्ग रेखाएं भी चल रही है। ये आड़ी रेखा ये इनको अकड़ साइंस की ओर इंटरेस्ट दिखाती है। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल। अंदरूनी मंगल अच्छा खासा स्पेस लिया हुआ है, तो शरीर के अंदर ऐसे लोगों में एनर्जी अच्छी खासी होती है, काफ़ी एनर्जी होती है। और यहाँ पर ये जो आड़ी रेखा है ये थोड़ा सा चिंतित, बहुत ज़्यादा तो नहीं पर थोड़ा सा चिंतित स्वभाव व्यक्ति को देती है। ये एक माइनस पॉइंट कह सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा रेखाएं नहीं है। अब चलते हैं इनके बाहरी मंगल। बाहरी मंगल काफ़ी अच्छा है, उभरा हुआ है। तो व्यक्ति में दो गुण पाए जाते हैं, एक तो जिससे मिलता है तो कंफर्टेबल फीलिंग होती है। अब मैं बहुत बार वीडियो में आप लोगों को बोलता हूं कि कंफर्टेबल फीलिंग होती, आ, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है, तो ये भी बेनिफिट ही देता है पैसा कमाने में। अंत उसका जो होता है वो पैसा कमाने में फायदा देता है। आप किसी से मिलोगे और इसकी उसके दिल में घुस गए तो नेचुरल है आपके साथ वो ट्रेड करेगा, आपके साथ व्यवहार करेगा और आपको उसका बेनिफिट मिलने वाला है। तो ये भी पैसा कमाने में ये स्वभाव भी हेल्प करता है। प्लस संकट के समय ऐसे लोग कहीं पर भी सहारा नहीं ढूंढते, अपने बलबूते पर उस संकट का सामना करने में समर्थ होते। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट। अब चलते इनके चंद्र पर्वत पर। अब जिसके भी विदेश कमाने की रेखा है तो उसका चंद्र पर्वत ऑलवेज बड़ा होगा। यहां पर भी देखिए काफी बड़ा चंद्र पर्वत है।
काफी बड़ा और उभरा हुआ है, पैडिंग है उस पर, तो ये प्लस पॉइंट है। और उस पर बहुत सारी यात्रा रेखाएं भी है और ये भी एक रेखा है यात्रा की, तो ये भी प्लस पॉइंट है। और इनकी जीवन रेखा ही कंप्लीट चंद्र पर्वत पर जा रही है, तो ऐसे लोग मैक्सिमम चांसेस है, यानी हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि ऐसे लोग विदेश में जाकर ही सेटल होते हैं। ये इस टाइप के लोग चांसेस फुल रहता है कि व्यक्ति विदेश में ही सेटल होता है। अब ये कहाँ पर रह रहे मुझे पता नहीं, पर ये विदेश सेटलमेंट की रेखा ही है। इनका अगर इंडिया में भी रहते होंगे तो विदेश सेटलमेंट पक्का है, पक्का है, पक्का है। अब यहाँ पर बहुत सारे और दूसरे भी चिन्ह बन रहे। ये जो रेखा है ये इनका पेट खराबी दे सकती है। एक फिश टेल बन रही है यहाँ पर, एक फिश नुमा आकृति बन रही है, तो ये भी शरीर में इससे पैसे से कोई लेना देना नहीं। दूसरी चैनलों में इस फिश के बारे में बहुत कुछ बताया जाता है, पर इस फिश का केवल पैसे से कोई लेना देना नहीं। ये आपकी जीवन रेखा को एनर्जी देती है, यानी आपके शरीर में एक एनर्जी भरती है और उस एनर्जी के कारण आप एक्टिव रहते हो, और आप एक्टिव रहते हो तो अच्छा धन कमाते हो। सब कुछ साथ में चलता है। आपका शरीर स्वस्थ है, आपका मन स्वस्थ है, तो आप नेचुरल है, पैसा कमाओगे ही। तो ये उस तरह से आपको हेल्प करती है। अब चलते हैं इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर बहुत सारी रेखाएं हैं। ये यहाँ पर एक माइनस पॉइंट है, पर्वत काफी बड़ा, लग्जरी की लाइनें भी है, ये भी इनके पास अच्छा खासा धन देगी। जितनी भी मोटी लाइनें ये लग्जरी देगी, पर ये जो बारीक रेखा है ये इनके जीवन में विघ्न लाती होगी। ऐसा इनको महसूस होता होगा जैसे इनका किसी ने पैर पकड़ के रखा है। इस तरह का हंड्रेड परसेंट इनको महसूस होता होगा कि मुझे जिस तरह से आगे बढ़ना वो आगे बढ़ने नहीं मिल रहा, और ये जब से इनकी रेखाएं होगी तब से इनको ये फीलिंग आती होगी। इनका भी इलाज है, बहुत आसान इलाज है, कोई हार्ड नहीं है, मैं इनको दे दूंगा। अब चलते हैं इनकी रेखाओं की ओर। इनकी रेखा देखिए, हृदय रेखा कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर कव ले रही है। तो ये लोग भावुक किस्म के होते, भावनाओं में निर्णय लेते, प्लस गुरु पर्वत से शुरू हो रही है तो व्यक्ति विश्वासु किस्म का रहता है और बहुत कम, यानी बहुत अंदर नहीं जा रही है जुपिटर माउंट में, तो थोड़ी सी आदर्शवादी जो स्थिति है इनके साथ लागू नहीं होती।
पर कव लेने के कारण ये लोग ज़्यादा भावुक होते, भावुकता में निर्णय लेते और इस पर फ्लर्ट लाइन भी है तो ये खुश मिजाज रहने वाले व्यक्तित्व के धनी होंगे। अब चलते इनकी हृदय रेखा की बाकी बारीकियों को देखते। अब ये पार्ट जब इनका जीवन का शुरू होगा तो थोड़ा सा बोझ बढ़ेगा इनके जीवन में। ये होगा लगभग उम्र बावन के बाद। बावन के बाद इनके जीवन में थोड़ा सा बोझ बढ़ते जाएगा और नेचुरल है, व्यक्ति का जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ता है, परिवार की जिम्मेदारियां बढ़ती है और व्यक्ति तो का कोई खास टेंस लेने वाली जीवन रेखा अपना हार्ट लाइन नहीं है, बढ़िया हार्ट लाइन है। अब चलते हैं इनकी माइंड लाइन की ओर। माइंड लाइन का अगर उद्गम स्थान देखें तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर इस तरह से एंड तक जा रही है। तो ये क्या दिखा रही है, जब भी गुरु पर्वत से माइंड लाइन शुरू होती है तो व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होता है, बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होता है। और चंद्र पर्वत पर जा रही है तो इमेजिनेशन पावर भी व्यक्ति का बहुत एक्सट्रीम लेवल का होता है। हाँ, थोड़ा सा और झुकती हो सकता है, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकता, किसी न किसी एक व्यक्ति को घर में ये ज़्यादा बोल बोल करते होंगे, पर थोड़ी सी और बैंड होती तो हंड्रेड परसेंट इस टाइप का नेचर होता था। पर मैं एक खाली एक अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि हो सकता है कि ये घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते होंगे और वो व्यक्ति इनसे परेशान होगा। बाकी माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है, बुद्धि चतुराई अच्छी है। हाँ, थोड़ा सा प्रेशर ज़्यादा आता होगा तो ये विस्फोटक बनते होंगे। इसके सिवा कोई माइनस पॉइंट मुझे माइंड लाइन पर नहीं दिख रहा। इस पार्ट में थोड़ी सी मोटाई ज़्यादा है तो हो सकता है इस पीरियड में ये काम का प्रेशर ज़्यादा ले जीवन में। ये लगभग उम्र होगी 35 से लेके या 32 से लेके बावन तक। उस पीरियड में थोड़ा एक्स्ट्रा एनर्जी लगाएंगे अपने आगे बढ़ने के लिए, तो उसके लिए वो प्रेशर दिख रहा है। बाकी कोई खराबी इनकी है नहीं। अब इनकी मनी ट्रायंगल देखें तो इनका मनी ट्रायंगल है ही नहीं, पर ये बहुत बड़ा ग्रेटर ट्रायंगल बना हुआ है, यानी ये बुढ़ापे तक अच्छा खासा धन संचय कर लेंगे, अच्छा खासा ह्यूज लेवल का धन संग्रह इनके पास होगा, ह्यूज लेवल की संपत्ति होगी। जब इस तरह का ग्रेटर ट्रायंगल बनता है तो जीवन बहुत अपार सफलता दिलाता है। अब इनकी जीवन रेखा को देखें, दो पड़ाव इनके जीवन में पॉजिटिव आए होंगे। एक लगभग उम्र सत्ताईस अट्ठाईस में और एक उम्र लगभग अभी इनके छत्तीस के आसपास या सैंतीस के आसपास इनके जीवन में आएगा और उसके बाद इनकी जीवन रेखा स्मूथ आगे चल रही है। हाँ, बीच बीच में थोड़ी सी राहु रेखाओं ने हल्का हल्का कट किया तो उस पीरियड में थोड़ा सा टेंशन इनके जीवन में आएगा। जब सफलता लिखी रहती है तो साथ में थोड़ा सा टेंस भी व्यक्ति के जीवन में रहता है और ये राहु रेखा इनको वेरियस पीरियड में अलग अलग समय पर इनको टेंस देगी। एक टेंस आएगा लगभग उम्र बत्तीस के आसपास, एक टेंस उम्र चालीस के आसपास और ऐसे ये पचास के आसपास, पचपन के आसपास, साठ के आसपास, इस तरह से इनके टेंस राहु रेखा के कारण थोड़ा सा टेंस इनके जीवन में आएगा या थोड़ी सी रुकावट आती है। अब इनकी फेट लाइन और ये जीवन रेखा कंप्लीट मैंने पहले ही बताया, ये चंद्र की ओर जा रही है तो ये व्यक्ति को फॉरेन में सेटल कराने की ताकत रखती है। और यहाँ पर एक वाया लासाविया लाइन भी है, ये लाइन हो ना हो इनको खालीपन का एहसास करा रही है। कोई ना कोई व्यसन इनके जीवन में होगा उस खालीपन को भरने के लिए। बहुत तरह के व्यसन होते हैं, कामुकता, धार्मिकता, चाय, कॉफ़ी, सिगरेट, दारू, बहुत तरह के व्यसन होते हैं जीवन में व्यक्ति के। उसमें से कोई ना कोई व्यसन इनको 1760 तरह के दवाई के कोई ना कोई व्यसन व्यक्ति को रहता है इस तरह की लाइन के कारण। अब इनकी फेट लाइन को देखते हैं। जब कभी भी जीवन रेखा से फेट लाइन निकलती है तो व्यक्ति सेल्फ मेड होता है, यानी अपने बलबूते पर आगे बढ़ता है, कंप्लीट, किसी की सहायता के बिना आगे बढ़ता है। यह सबसे बड़ी खासियत होती है। और इनकी फेट लाइन देखिए यहाँ तक मोटी है, अप टू पैंतीस छत्तीस तक, और यहाँ पर आकर दो फोक बने, तो यहाँ पर कोई ना कोई इनका व्यवसाय दो दिशा में जा रहा है और इस तरह से आगे बढ़ रहा है और एक इस तरह से आगे बढ़ रहा है। यानी यहाँ पर उम्र तैंतीस के आसपास कोई ना कोई बदलाव इनके जीवन में आया होगा और इनकी फोक फेट लाइन इस तरह से डिवाइड हो रही है और हो ना हो छत्तीस से कोई ना कोई बदलाव करके इनका व्यवसाय चेंज होगा और आगे बढ़ेगा। और एक व्यवसाय इस तरह से आगे बढ़ रहा है और यहाँ से और एक छत्तीस में आय का साधन बन रहा है इनके, और यहाँ पर और ये छप्पन से और एक आय का साधन पचपन से और बढ़ रहा है। तो कंटिन्यू इनके आय के साधन बने हुए इस तरह से। हाँ, इनके जीवन में आने वाली बाधाएं बताते, एक उम्र लगभग सत्ताईस के आसपास इनके जीवन में कोई बाधा आई होगी। एक बाधा बत्तीस के आसपास दिख रही है, एक बाधा इनकी पैंतीस के आसपास या छत्तीस के आसपास दिख रही है। और उसके बाद ये जो बाधा है, ये बाधा नहीं है, ये लगभग हृदय रेखा से रेखा निकलकर इस तरह से काट रही है। तो हो ना हो उस समय परिवार के लिए बड़े स्तर पर कोई एक्सपेंस करे व्यक्ति, और वो अलग-अलग सब्जेक्ट, अलग-अलग व्यवसाय में अलग-अलग समय पर होगा। एक अड़तीस के आसपास इस व्यवसाय में होगा और एक फोर्टी फोर के आसपास इस व्यवसाय में खर्च होगा। ये दो अलग-अलग खर्च होंगे। पर ये रेखा अगर हृदय रेखा से निकल कर नहीं जाती होगी तो इस समय आर्थिक नुकसान भी इनको जा सकता है। पर 99% ये रेखा मैंने दो तीन फोटोग्राफ देखे, उसमें हृदय रेखा से ही निकलते दिख रही है। और यहाँ पर इस व्यवसाय में थोड़ी सी रुकावट आएगी, पचास बावन के आसपास थोड़ी सी कमज़ोर रहेगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो अभी इनका चेंजिंग पीरियड आने वाला है। ये अभी तक जो मेहनत कर रहे थे, ये मोटी रेखा थी, अब रेखाएं इनकी काफ़ी पतली हो रही है, काफ़ी पतली। तो ये रेखाएं इनको ज़्यादा अधिक धन देगी इनके जीवन में, बहुत ज़्यादा धन देगी। और दूसरा, इस रेखाओं को देखें तो बहुत साथ में चल रही है, तो घर में किसी न किसी व्यक्ति को पूछकर ये कार्य करते होंगे। दूसरा इनका एक सवाल था, कौन से बिजनेस में जाना चाहिए। तो मेरा सवाल है, इनके पाम के अंदर शुक्र पर्वत बहुत उभरा हुआ है, तो ऐसे लोग शुक्र से रिलेटेड काम, जैसे कॉस्मेटिक हो गया, कपड़ा हो गया, महँगी चीज़ें हो गई, उस तरह के जो चीज़ें, जब इस तरह का शुक्र पर्वत होता है तो उसके हाथ से महँगी चीज़ें भी बहुत इजीली बिकती है। अगर ये अभी जो भी कार्य करते होंगे उसके अंदर अगर ये नोट करेंगे तो इनके अगर दुकान होगी तो महँगी चीज़ें ज़्यादा बिकती होगी। जब शुक्र आपका मजबूत होता है तो महँगी चीज़ों का व्यापार हमेशा करना चाहिए, वो काफ़ी फ़ायदे का सौदा होता है। दूसरा, ये चंद्र पर्वत भी अच्छा है, तो पानी और दूध से रिलेटेड काम भी ये कर सकते हैं। इनके तीन माउंट बहुत अच्छे हैं, ये तीनों, गुरु भी अच्छा है तो फूड से रिलेटेड काम भी ये जीवन में कर सकते हैं। तो ये सारे प्लस पॉइंट है और नेगेटिव पॉइंट थे उसका भी डिस्कशन कर लिया। आशा रखता हूँ इनके सभी सवालों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।